नमस्कार, आप देख रहे हैं Dilli24 और मैं हूं आपके साथ राशि शुक्ला। ayodhiya में तैयार हो रहे भव्य ram mandir का इंतजार दुनिया के करोड़ों राम भक्तों को है। राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के मुताबिक 30 दिसंबर तक ram mandir निर्माण के पहले चरण का काम पूरा कर लिया जाएगा। नए साल 2024 से ram mandir भक्तों के लिए खुल जाएगा और राम भक्त भव्य ram mandir में अपने आराध्य रामलला के दर्शन कर सकेंगे। लेकिन ram mandir निर्माण का पहला चरण पूरा होने से पहले हम इस साल की ramlila को भी भव्य, दिव्य और यादगार बनाने की पूरी तैयारी कर ली गई है। अक्टूबर में होने जा रही ayodhiya की विशेष ramlila में बॉलीवुड जगत के बड़े चेहरे रामायण के पात्रों को जीवंत करेंगे। ayodhiya ramlila के अध्यक्ष सुभाष मलिक और महासचिव शुभम मलिक ने ramlila में अभिनय करने वाले अभिनेताओं के बारे में बताते हुए कहा कि हमें इस बात की बेहद खुशी है कि इस साल ayodhiya की ramlila में बॉलीवुड के बड़े कलाकार काम कर रहे हैं। हमें बहुत खुशी हो रही है कि पिछले साल 25 करोड़ से ज़्यादा राम भक्तों ने ayodhiya की ramlila को देखा था और इस साल भी हमारी कोशिश है कि राम भक्त ayodhiya की ramlila को ज़्यादा से ज़्यादा देख पाए। इस साल ayodhiya के ramlila को यूट्यूब चैनल पर लाइव दिखाया जाएगा, जिससे श्री राम जन्मभूमि की ramlila देश विदेश में रहने वाले करोड़ों राम भक्तों तक पहुंच पाए। ayodhiya ramlila के अध्यक्ष सुभाष मलिक और महासचिव शुभम मलिक ने बताया कि इस बार की ramlila में श्री राम का किरदार राहुल भूचा निभाएंगे और माता सीता के किरदार में लिली सिंह होंगी। पिछले साल माता सीता का किरदार निभाने वाली पूनम ढिल्लो मां शबरी के किरदार में होंगी। वेदमती के किरदार में बॉलीवुड एक्ट्रेस भाग्यश्री होंगी। राजा जनक के रोल में गजेंद्र चौहान होंगे। अही रावण के रोल में रजा मुराद नजर आएंगे। रावण के किरदार में होंगे महाभारत में धृतराष्ट्र का रोल करने वाले गिरिजा शंकर। केवट के रोल में रवि किशन नजर आएंगे। हनुमान के किरदार में वरुण सागर जी होंगे। ayodhiya की ramlila में सुनील पाल नारद मुनि का किरदार निभाते नजर आएंगे। साथ ही गुलशन पांडे, अवतार गिल और ममता सिंह जैसे कई फेमस एक्टर्स भी ayodhiya की ramlila में काम कर रहे हैं। ayodhiya ramlila के अध्यक्ष सुभाष मलिक और महासचिव शुभम मलिक ने बताया कि हम ayodhiya की ramlila पिछले 4 साल से आयोजित कर रहे हैं। हमें साधु संतों का प्यार सम्मान मिलता रहा है। ramlila आयोजन के शेड्यूल के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि इस साल 14 अक्टूबर से 24 अक्टूबर तक शाम 7 बजे से रात 10 बजे तक राम कथा पार्क नया घाट से लाइव दिखाई जाएगी। ayodhiya की ramlila विश्व की सबसे बड़ी ramlila है और हमें इस बात की बहुत खुशी है।
ayodhiya ramlila के अध्यक्ष सुभाष मलिक और महासचिव शुभम मलिक ने कहा कि ayodhiya की ramlila उत्तर प्रदेश सरकार के माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी और सांस्कृतिक मंत्री श्री जयवीर सिंह के सहयोग से होता है और इसके लिए हम उनका धन्यवाद करते हैं।